ट्राइग्लिसराइड्स रक्त में पाया जाने वाला एक प्रकार का वसा है। खाद्य पदार्थों में खपत अतिरिक्त कैलोरी, विशेष रूप से उच्च कार्बोहाइड्रेट आहार, शरीर में ट्राइग्लिसराइड में परिवर्तित हो जाते हैं। ट्राइग्लिसराइड्स शरीर में वसा कोशिकाओं में जमा हो जाते हैं। जब आप भोजन नहीं कर रहे होते हैं तो ऊर्जा की आपूर्ति करने के लिए ज़रूरत पड़ने पर उन्हें वापस रक्त में छोड़ दिया जाता है। ट्राइग्लिसराइड्स रक्त वाहिकाओं को मोटा करने में भी योगदान दे सकते हैं, जिससे दिल का दौरा और स्ट्रोक हो सकता है। यदि आप कोलेस्ट्रॉल के स्तर का आकलन कर रहे हैं तो उपवास की स्थिति में लिपिड प्रोफाइल की जांच की सख्त आवश्यकता को अब दूर कर दिया गया है। बहुत अधिक ट्राइग्लिसराइड्स का स्तर भी पेट में अग्न्याशय शोथ या अग्न्याशय ग्रंथि की सूजन का कारण बन सकता है। लिपिड प्रोफाइल के नाम से जाने जाने वाले परीक्षणों के एक समूह के हिस्से के रूप में रक्त में ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर को नियमित रूप से जांचा जाता है। लेकिन ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर का आकलन करने के लिए उपवास की स्थिति में करना बेहतर होता है, क्योंकि भोजन के बाद ट्राइग्लिसराइड्स का स्तर बढ़ सकता है, क्योंकि रक्त में अधिक उच्च कैलोरी पदार्थ मिलाए जाते हैं। भोजन के बाद ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर में असामान्य वृद्धि भी महत्वपूर्ण हो सकती है, हालांकि कम बार परीक्षण किया जाता है। कृपया मेरे हिंदी चैनल पर हिंदी संस्करण देखें। इस वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है।